हेलो एवरीवन, मैं हूं अनिल, आपका दोस्त, और आपका स्वागत है आपका अपने चैनल Science Potli में। आज हम देखेंगे कक्षा दसवीं विज्ञान चैप्टर टू एसिड एंड बेस से pH मान और pH Scale को। तो आइए देखते हैं। सर्वप्रथम 1909 में सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने, जो कि डेनमार्क से थे, इन्होंने क्या किया, किसी भी जलीय विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को ज्ञात करने के लिए एक मापक्रम या स्केल बनाया, जिसे pH Scale का नाम दिया गया। pH Scale में pH होता क्या है आखिर? P मतलब होता है पोटेंज, ये जर्मन वर्ड है। पोटेंज मतलब होता है शक्ति या power of hydrogen ion. Hydrogen ion का क्या है, ये पावर है पोटेंज मतलब। दिए गए विलयन में H plus ion की शक्ति या उसकी मात्रा को शो करता है ये पोटेंज। pH Scale सामान्यतः शून्य अधिक अम्लीयता से चौदह अधिक क्षारीयता तक pH की मान हम ज्ञात कर सकते हैं, जो कि सोरेनसन ने बनाया है। शून्य से चौदह तक ही स्केल में दिया गया है। सात जो है आपका उदासीन होता है, चौदह अधिक क्षारीयता और शून्य आपका अधिक अम्लीयता होता है। तो देखते हैं, किसी विलयन के pH को ज्ञात करने एवं तुलना करने के लिए हम सार्वत्रिक सूचक का प्रयोग करते हैं। किसी भी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता ज्ञात करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, सार्वत्रिक सूचक या यूनिवर्सल इंडिकेटर का उपयोग करते हैं। कुछ प्राकृतिक पाए जाते हैं और कुछ इंडिकेटर मानव द्वारा बनाए गए हैं या कुछ सूचक मानव द्वारा निर्मित किए गए हैं, जैसे कि thymol blue, methyl red, bromothymol blue, phenolphthalein. इनकी सहायता से किसी भी विलयन की अम्लीयता व क्षारीयता ज्ञात की जा सकती है। यह विलयन में हाइड्रोजन प्लस आयन की सांद्रता को विभिन्न रंगों के माध्यम से प्रस्तुत करता है। जैसा कि देखेंगे आप, बनाया गया है चित्र, यहाँ पे शून्य से लेकर चौदह तक स्केल खींचा गया है, जो कि सात उदासीन होता है, सात के नीचे जो शून्य तरफ आता है वो अम्लीय बढ़ जाता है और सात से ऊपर चौदह तक क्षारीयता को बढ़ाने का शो करता है या क्षारीयता बढ़ जाता है। तो देखिए H plus ion बढ़ते क्रम में, इधर देखिए हाइड्रोक्साइड आयन बढ़ते क्रम में, तो हाइड्रोक्साइड आयन जहाँ बढ़ेगा क्षारीयता बढ़ेगा और H plus ion बढ़ेगा वहाँ अम्लीयता बढ़ेगा। यहाँ देख रहे हैं हम विभिन्न विलयनों की प्रकृति तथा pH मान नीला लिटमस पेपर, लाल लिटमस पेपर तथा विभिन्न प्रकार के जो सूचक पाए जाते हैं उनकी सहायता से हम किसी भी जलीय विलयन का क्या कर सकते हैं, हम उनका हम स्केल से पता लगा सकते हैं कि वे विलयन क्षारीय हैं या अम्लीय हैं। यहाँ देखते हैं नींबू का रस दो दशमलव दो से दो दशमलव चार तक पाया जाता है, इसका ये अम्लीय कहलाएगा, साइट्रिक अम्ल पाया जाता है इसमें। दूसरा देखिए दूध छः दशमलव चार लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। तीसरा टमाटर का रस चार दशमलव दो साइट्रिक अम्ल और मैलिक अम्ल दोनों पाए जाते हैं। खाने का सोडा देखिए आठ दशमलव तीन से आठ दशमलव चार ये क्षारीय कहलाते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है उसका pH शून्य होता है, ये अत्यधिक अम्लीय होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का pH मान जो होता है चौदह होता है, फोर्टीन होता है, यह अत्यधिक क्षारीय होता है। उसके बाद हम देखेंगे जल या वाटर का यह सेवन होता है, सात होता है, यह उदासीन होता है या न्यूट्रल होता है।
उसके बाद देखिए कॉपर सल्फेट चार दशमलव पाँच आठ से पाँच के बीच होता है। उसके बाद है विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं इसको, इसका दस से ग्यारह के बीच होता है, यह क्षारीय होता है। उसके बाद देखिए अम्लीयता या क्षारीयता कम या ज़्यादा कैसे होता है। अम्लीयता या क्षारीयता कम या ज़्यादा कैसे होता है उसको समझने के लिए हम देखेंगे जल के आयनीकरण को हम समझेंगे। तो होता क्या है, जब H two O का आयनीकरण होता है तो यह H plus ion व OH ऋण आयन में टूट जाता है, जिस कारण क्या होता है आपका जलीय विलयन में कुछ मात्रा में H plus ion और OH माइनस आयन पाए जाते हैं। ये इसी कारण से H two O टूटकर H plus ion और OH आयन में विभक्त हो जाता है या बढ़ जाता है। इस कारण किसी भी जलीय विलयन में अम्लीयता या क्षारीयता कम या ज़्यादा पाई जाती है। कुछ न कुछ मात्रा में किसी विलयन में अगर H plus ion ज़्यादा है तो H ion स्वाभाविक रूप से कम होगा, अगर OH आयन ज़्यादा है तो H plus ion कम होगा, अगर H ion ज़्यादा हो जाता है तो अम्लीय हो जाएगा, OH आयन ज़्यादा हो जाएगा तो क्षारीय हो जाएगा। तो देखिए यहाँ ज़्यादा H plus ion होने से कम OH आयन होंगे, व्युत्क्रमानुपाती होते हैं एक दूसरे के। अगर ज़्यादा OH आयन हो जाएगा तो H ion अपने आप कम हो जाएगा। H ion जहाँ बढ़ेगा वहाँ अम्लीयता बढ़ जाएगा, जहाँ OH आयन बढ़ेगा वहाँ क्षारीयता बढ़ जाएगा। यहाँ देखिए पच्चीस डिग्री पर शुद्ध पानी के आयनन से समान मात्रा में H plus व OH आयन बनते हैं। इसका मतलब जल उदासीन है, न्यूट्रल है। दिए गए सारणी में हम देखते हैं कि pH सेवन पर H plus तथा OH आयन की सांद्रता दस की घात ऋण सात मोल पर लीटर है। यह किसी विलयन की उदासीन प्रकृति को प्रदर्शित करता है, इसलिए पानी उदासीन होता है, पानी न्यूट्रल होता है। यहाँ पे देखिए सारणी दिया गया है, सारणी में आप अच्छी तरह देख सकते हैं कि कैसे OH आयन अगर बढ़ता है तो H ion कम होता है और H ion बढ़ता है तो H ion कम होता है। इसी पे डिपेंड करता है किसी विलयन का, जलीय विलयन का क्षारीय या अम्लीय होना। तो स्टूडेंट्स, मेरा ये क्लास आपको कैसा लगा? अगर मेरा क्लास आपको ज्ञानवर्धक लगा, जानकारी युक्त लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।